नमस्कार सारे राजाओं को, राजा बनना है। चलें इसी मुहिम के साथ स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रवेश द्वार और उसके प्रभाव के बारे में। चलिए, इन्होंने कहा था बत्तीस द्वार होते हैं, बत्तीस एंट्रेंस डोर्स होते हैं किसी भी चीज को। इससे पहले जो विश्वकर्मा प्रकाश या समरांगण सूत्रधार, ये भी दो ग्रंथ है, चाहे तो इसे भी मंगा सकते हैं, उसमें हमेशा एक दिशा के आठ भाग करना बताया गया है। पर इन्होंने कहा जो vastu है वो 360 रोटेशन का vastu है, 360 डिग्री का vastu है, और हर एक डिग्री या हर एक द्वार, हर एक द्वार जो पौने ग्यारह सवा ग्यारह डिग्री के आसपास का है, इन्होंने ये क्लियरली मेंशन किया और उसी पे देवता इन्होंने मेंशन किए। इसी के द्वारा इन्होंने कहा कि हर एक भवन जो बनता है वो बत्तीस द्वार के कॉम्बिनेशन से बनता है और बत्तीस द्वारों का प्रभाव होता है। ये आप इसको और डीप में चाहें तो पढ़ सकते हैं इसके अंदर। इन्होंने पंच तत्वों से उसे बैलेंस करने की बात करी, जो पंच तत्व होते हैं उसी फाइव एलिमेंट थ्योरी के हिसाब से किसी द्वार का अगर आ रहा है। अब जैसे इन्होंने जो बैलेंस करने की बात करी, जैसे हम रेंडमली अगर एक द्वार दरवाजा पकड़ लेते हैं जो एन फाइव का द्वार है, अगर एन फाइव का द्वार आ रहा है तो इन्होंने बैलेंस करने के लिए इसे कलर्स को यूज करने की बात करी है। इसमें इन्होंने ग्रीन कलर दर्शाया है। पर देखिए, मेरा व्यक्तिगत अनुभव ये है कि कोई भी vastu या हम कोई भी किसी के लिए ग्रोथ की जब हम बात करते हैं तो कोई चूरन चटनी नहीं हो सकती, कोई रेडी रिक्लाइनर्स में ये काम नहीं हो सकता। और इन द्वारों में को जिन्होंने बैलेंस किया है, जो मेरा अभी तक का vastu Guruji का अनुभव रहा है, उनकी कंडीशन और वस्त से वस्त हो गई है, जो मैं समझ पा रहा हूँ। पर हमारा चर्चा सिर्फ किताब के ऊपर, वीएफसी कोर्स के ऊपर है। मेरी एक राय थी, मैंने बताया, कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय भी बता सकते हैं कि जब आपने ये द्वारों के बैलेंसिंग यूज किया तो कैसा आपको इसके नतीजे मिले। ठीक है, जो पढ़ा है, जो लिखा है, उसी के बारे में और डिस्कशन कर रहे हैं। फिर उन्होंने कहा, और वही मैं कह रहा हूँ, जो पुराने ग्रंथों में एक द्वार, एक, एक दिशा के आठ भाग करना बताया था, पर इन्होंने कहा कि हर एक दिशा के आठ भाग नहीं होते हैं, ऐसे 360 रोटेशन में होता है। अगर आपका प्लॉट है छोटा या जैसा लंबा रेक्टेंगल जैसा है, स्क्वायर में तो चलिए बैठ जाएगा, पर रेक्टेंगल होगा तो देखिए पांच दरवाजे एक दिशा में आ रहे हैं और काफी सारे दरवाजे दूसरी दिशा में आ रहे हैं, और फिर पांच छह दरवाजे तीसरी दिशा में और काफी सारे उसकी विपरीत दिशा में। आप माउस के कर्सर को देखते जाइए तो आपको दिखेगा जो इन्होंने इस किताब में समझाने की कोशिश करी है। इन्होंने कहा गणेश को द्वारपाल ना बनाए, अगर कभी दरवाजा लगाते भी हैं तो गणेश को द्वारपाल ना बनाए, क्योंकि गणेश जी को जब द्वारपाल बनाया गया था तो उनके साथ क्या हुआ था, ऐसा जो भी पुराने ग्रंथ है उसमें लिखा है, इस तरीके से इन्होंने उसको और उल्लेख किया है। ये जो चार दिशाओं के जो प्रमुख अच्छे दरवाजे निकाले गए हैं, आठ दरवाजे हैं, कहने को ये नौ दरवाजे हैं, ये स्वास्तिक का जो चिन्ह होता है उसके आधार पर निकाले गए हैं। देखिएगा, जैसे जहाँ से स्वास्तिक स्टार्ट हो रहा है वहाँ एन थ्री का दरवाजा और एन फोर का। यहाँ कई लोग भ्रमित करते हैं कि एन थ्री का प्रॉपर दरवाजा पूरा है ना, वो रिजल्ट्स क्रिएट करता है, जबकि हाफ दरवाजा एन थ्री का और पूरा दरवाजा एन फोर का। अगर हम ऐसे देखें, वैसे ही ई थ्री का हाफ दरवाजा और ई फोर का पूरा दरवाजा, वैसे ही डब्ल्यू थ्री का आधा दरवाजा और डब्ल्यू फोर का पूरा दरवाजा और एस थ्री का आधा दरवाजा और डब्ल्यू फोर एस फोर का पूरा दरवाजा, यही प्रभाव को क्रिएट करने में सफल है। ऐसा नहीं कह सकते कि ये दरवाजे जो हैं वो ही सफलता के रूप में काम आते हैं, पर यही कॉम्बिनेशन है और एक कॉम्बिनेशन होता है एन एट के दरवाजे का, जिसके वजह से धन लाभ होता है। अब इसके प्रभाव के बारे में भी हम इसी वीडियो में चर्चा कर रहे हैं, तो एक बार प्रभाव भी मैं आपको बता देता हूँ। अब ये पूरे प्रभाव मैं आपको ना टेलीग्राम ग्रुप में वैसे तो शेयर कर दूंगा, फिर भी पढ़ना चाहें, जैसे एन वन का दरवाजा शत्रुओं को कराता है, एन टू का दर, एन टू का जो दरवाजा है बुरी नज़रों से घर को पीड़ित करता है, एन थ्री का दरवाजा जो है पुत्र लाभ कराता है। बस वही कॉम्बिनेशन को समझिएगा, एन थ्री का आधा दरवाजा ही काम आता है। और अगर इस प्रॉपर लोकेशन पे बाकायदा ऑटोकैड का गाइडेंस लेते हुए और दिशाओं को प्रॉपर मार्क करके अगर आप खोलते हैं तो ये दरवाजों का प्रभाव क्रिएट होता है। फिर वही कॉम्बिनेशन जो है एन फोर का जो दरवाज़ा है वो भी कहीं ना कहीं बहुत अच्छा लाभकारी साबित होता है। एन फाइव का दरवाज़ा धार्मिक स्वभाव को क्रिएट करता है, एन सिक्स का। तो ये प्रभाव हैं जो कि मेरे हिसाब से बहुत अच्छे प्रभाव हैं और ये मैंने फाइंडिंग्स पे भी निकाले हैं जो प्रॉपरली बैठते हैं। आज इसी वीडियो में और आगे चलते हुए इसी के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि कैसे इन दरवाजों को लोकेट किया जाता है और कैसे इसके प्रभाव को समझा जाता है। अब आप देख रहे होंगे मेरे पास एक कंप्यूटर स्क्रीन पे एक मैंने एक घर का एक नक्शा आया है। ये हमारे पास जो नक्शा आया है ये एकदम सिंपल, जैसे प्लेन नक्शा होता है वैसा एक नक्शा है ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। हम इस पे एक पहले तो समझ लीजिए जो नॉर्मल ग्रेडिंग होती है, नॉर्मल ग्रेडिंग के द्वारा जब मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ या मैं जब इसे रीड करने की जब मैं कोशिश करता हूँ तो एक नॉर्मल ग्रेडिंग के द्वारा मैं इसको एक नॉर्मल ग्रेड करता हूँ जिसमें मैं ये पहले समझता हूँ। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको ये ज़रूर समझना चाहिए कि एक दरवाज़ा जो सिर्फ मेन एंट्री का है वही काम नहीं आता, आपके बेडरूम तक के दरवाजे यहाँ पर काम आते हैं, यही पूरा प्रभाव क्रिएट करते हैं। तो कई लोग कहते हैं हम मेन डोर के दरवाजे चेंज कर लिए तो सर हमें तो रिजल्ट्स नहीं आ रहे, तो उसका ये एक मेजर कारण हो सकता है कि केवल मेन डोर का दरवाज़ा चेंज करने से नहीं होगा, बेडरूम के दरवाजे तक का पूरा प्रॉपर होना चाहिए तभी आएगा। चलिए इस पे एक, एक मैं आपको एक कह सकते हैं कि एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाता हूँ। अब जैसे ये जो जातक है ये फर्स्ट फ्लोर में रहता है, तो फर्स्ट फ्लोर की जो एंट्री है, जो सीढ़ी जब ये चढ़ता है तो ये बहुत पॉजिटिव एंट्री है, एन थ्री के अंदर आ रही है, पर वही बात ये हाफ पार्ट के एन थ्री पे आ रही है। वैसी जो लैंडिंग है, जैसे वो जो वहां पर रेस्ट करता है, ये जो लैंडिंग है वो लैंडिंग तीन देवताओं को ले रही है, एन थ्री के देवता को, ई थ्री के देवता को, ई फोर के देवता को, ई फाइव के देवताओं का। ई फाइव के देवता का अगर हम प्रभाव पढ़ेंगे तो काफी गुस्सेल प्रकृति का ये घर हो जाता है, ये घर हो जाता है। और जब घर हो जाता है ना तो हम किसी एक प्रॉपर इंसान के बारे में नहीं बोल सकते। होता क्या है कि किसी के गुस्से के वजह से दूसरे को गुस्सा आता है। कोई तो नरम स्वभाव का है पूरे घर में जिसे गुस्सा एक बूंद नहीं आता, पर प्रॉब्लम क्या है कि घर में लड़ाइयां बहुत ज्यादा आती है, इस वजह से दूसरों को भी गुस्सा आता है। तो अब अगर हम इसके उपचार करेंगे तो हम इन तीनों प्लेटफॉर्म्स को यूज करेंगे, इस प्लेटफॉर्म में इन तीनों एनर्जी फील्ड्स को यूज करेंगे और ताकि ये उपचार हो सके। एक तो ये बात हो गई, उपचार कैसे करने हैं तो महावास्तु के शॉर्टकट्स को यूज कर लीजिए, रिजल्ट्स आते हैं तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आपको बहुत अच्छा रिजल्ट आए। अब दूसरी बात, अब अगर तो ये जातक है ना, जातक जातक मैं कह रहा हूँ, ये क्लाइंट है हमारा, ये क्लाइंट अगर तो ये यहां पर सोता है, एन फोर के रूप में सोता है, तो एन फोर में अगर सो रहा है तो इसका बेडरूम का दरवाजा एन फाइव में आएगा, एन सिक्स में आएगा। एन फाइव में जो मैंने आपको पढ़ाया था कि धार्मिक प्रकृति का हो जाता है, तो इस दरवाजे वाले जो हैं, इस दरवाजे जिनका होगा वो भगवान की बातें, हमेशा हर काम को भगवान के ऊपर छोड़ देना, इस तरीके की बाता, बातें या शब्दावली इनकी होती है, इनकी जो लैंग्वेज होती है स्पीकिंग की वो ऐसी होती है। अब देखिए इसके अगर हम देखें इसी के हिसाब से तो देखिए इसके जो मिलने जुलने वाले आ रहे हैं वो एन एन डब्ल्यू मतलब डिटॉक्सिफिकेशन है ना, और डिप्रेशन में इनका बेड, इनका पूरा सिटिंग अरेंजमेंट हुआ हुआ है, इवन इनका किचन आया हुआ है। ये जैसे हम जोन्स पे बात करेंगे ना अभी थोड़े आगे वीडियोस में, तो ये देखिए इस तरीके से हुआ हुआ है, तो यहाँ भी हमें क्लियरेंस करना है। इसके अलावा जैसे अगर हम दूसरा बेडरूम की बात करते हैं तो एस थ्री में तो जरूर आ रहा है, पर उस बेडरूम का जो दरवाजा है वो ई एट में आ रहा है। तो जो ये रूम को जो ऑक्यूपाई किया होगा उसको जो सिम्टम मैच कर रहे होंगे वो उसका E three, E four, E five, ये तीनों सिम्टम तो उसमें होंगे ही उसकी प्रकृति, उसकी भावनाओं में, उसके व्यक्तित्व में, और उसके अलावा जो सिम्टम मैच कर रहे होंगे वो होंगे ई एट और ई सेवन के। आप देख पा रहे हैं अच्छे से। वैसे ही जो इस कमरे में सो रहा है उसको जो दरवाजे मिल रहे हैं वो मिल रहे हैं एस एट का और एस सेवन का। तो ये जो दरवाजे हैं ये दरवाजे उसके लिए भी हानिकारक होंगे। तो ये देखिए इसको जो कैलकुलेशन मैंने करने की कोशिश करी है वो करी है मेन डोर से लेके जो हमारा क्लाइंट है वो किस दिशा और किस जोन में सो रहा है।
फिर कई बार ये प्रश्न आते हैं कि सर आप देवता कैसे मार्क करते हो? तो devtamarking के लिए हमने ये ऑटोकैड का एक छोटा सा एप्लीकेशन बनाया है। छोटा सा एप्लीकेशन नहीं, ये फाइल है एक्चुअल में, ये एक फाइल मंगाई है, बनाई है। आप चाहें तो paytm करके हमसे परचेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में paytm नंबर वगैरह मैं सारा लिख दूंगा। अब क्या है, जैसे मुझे कोई devtamarking के लिए कहता है तो ये देखिए मैंने क्या किया है, जैसे ही मैंने उसको ग्रिड किया तो ये देखिए ये जो ब्लू कलर का एरिया है ये बुधर पे अपने आप आ गया, ये आर्यमा पे आ गया, ये बाकायदा देवताओं पे आ गए, अलग-अलग देवता ये देख पा रहे हैं, सविता, सवित्रा, आप, आपावस्था। तो इससे मुझे devtamarking करने में बहुत आसान होता है और ये हमने एक फाइल बना रखी है, आप चाहें तो परचेज कर सकते हैं। उसमें आपको एक फाइल ये वाली जो devtamarking वाली और एक नॉर्मल ग्रेडिंग वाली, ये दोनों फाइलें आपको मिलेंगी। चलिए अब इसके ऑफिस का भी एक छोटा सा डिस्कशन कर लेते हैं इसी के अंदर कि देवता की प्रवेश द्वार के प्रभाव होते कैसे हैं और क्या काम आते हैं। अब ये देखिए एक शू का शॉप है इनका, एक छोटी सी दुकान का इनका काम आया हम पे, ये घर और दुकान, हम दोनों चीजों को क्लब करके देख रहे हैं कि अब हो क्या रहा है इनकी जिंदगी में। तो जैसे ही मैंने इसकी पे ग्रेडिंग करी, अब इस पे भी जो देखिए प्रभाव जो आ रहा है एस फाइव का और एस फोर का आ रहा है। एस थ्री पे इन्होंने रैक बना रखा है, एक्स सिक्स पे भी इन्होंने रैक बना रखा है। तो एस फाइव जो भी काम करेंगे वो वेस्ट होगा, कर्ज बढ़ेगा, इस तरीके का प्रभाव है ना। और एस फोर पैसा तो आएगा। तो क्या हुआ, जैसे मैंने इनकी जो कॉम्बिनेशंस को मैच किया तो इनको हमेशा जिंदगी में पॉजिटिव डोर्स तो मिले ही मिले हैं, जैसे इन घर पे इनको पॉजिटिव मिले, पर हमेशा इनके साथ साथ कॉम्बिनेशन ऑफ नेगेटिव डोज भी इनको आने लग गए। तो जो नेगेटिव डोज हैं उनके मैंने ट्रीटमेंट्स करना स्टार्ट कर दिए हैं। ये अभी का केस है इसलिए मैं आपके साथ डिस्कशन कर रहा हूँ। नेगेटिव डोज पे मैंने ट्रीटमेंट्स चालू कर दिए हैं। तो जैसे जैसे ट्रीटमेंट्स होते चलेंगे इनके प्रभाव नलिफाई होने जाएंगे और ग्रोथ का सिचुएशन बनेगी। प्रभाव क्या होता है, सबसे बड़ी बात, ये जो दरवाजों के प्रभाव की हम बात कर रहे हैं, आप तो बड़े खुश हो, आपको जिंदगी में सारी चीजें बहुत अच्छी लग रही हैं, सब अच्छा हो रहा है, पर अचानक आपके घर के किसी सदस्य को ज्यादा ही गुस्सा आ जाए और आपसे लड़ने लग जाए, तो क्या आपकी खुशी उस समय और या आगे बरकरार रह सकती है? तो आंसर इज नो। तो प्रभाव अगर किसी को भी उस घर पे उसका आ रहा है तो वो दूसरों की लाइफ को भी खराब कर देता है, जो मैंने समझा है अभी तक। और वैसे ही ये वाली फाइल जब हमने यहाँ इनके स्टोर पे रखी तो स्टोर पे भी पूरे देवता दिखने लग गए कि कौन सा देवता क्या है। अब आप मान के चलें कि यहाँ के जो साइट्स के देवता हैं वो थोड़े छोटे हैं, मुझे कहीं ना कहीं इन्हें बूस्ट करना ही पड़ेगा इनकी जिंदगी में खुशियां लाने के लिए और समृद्धि लाने के लिए। कुछ देवता जो हैं बड़े हैं, इनको मैं छेड़ता नहीं हूँ। मैंने पहले भी आपको बताया है कि इनके अंदर मैं कुछ काम करना ज्यादा पसंद नहीं करता जब तक क्लाइंट का शब्द ना आए जो मैं सुनने की कोशिश कर रहा हूं। शब्द क्या, जैसे जया का शब्द, मैं बहुत बार इस चीज को आप लोगों के अंदर डाउनलोड कर रहा हूं। बातों बातों में कोई कह देता है अपने को ना पैर चादर देख के पैर फंसाने चाहिए, मतलब पैर फंसाने के लिए चादर पहले समझनी चाहिए या अपनी जानकारी आपको खुद को होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं जया देवता को इसके लिए करता हूँ। वैसे ही इंद्र की अपने को तो बहुत बड़े बड़े काम करने हैं करने हैं करने हैं, बोलने में कोई बात नहीं है, पर कर नहीं पा रहा तो फिर मैं इंद्र को देखता हूँ। तो देवताओं के थोड़े से तड़के, थोड़े से इंसाइट्स मैं शेयर कर देता हूँ। चलिए, पसंद आया होगा तो इसको देखने के लिए पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद। पसंद आया होगा तो कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। तो धन्यवाद। RajaBanNaHai तन मन धन से।